नमस्कार, मैं चंदन उपाध्याय आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Psychology Wale Guru Ji में। आज की क्लास में हम Ma1st Year द्वितीय सेमेस्टर मनोविज्ञान पेपर सेकेंड, जिसका नाम है motivation एंड अफेक्टिंग प्रोसेस, इसके अंतर्गत यूनिट फर्स्ट के जिस महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वह है मैक्लेलैंड्स achievement motivation theory, यानी कि मैक्लेलैंड का उपलब्धि अभिप्रेरणा का सिद्धांत। Motivation का इम्पोर्टेंट थियरी है मैक्लेलैंड का, इसके बारे में आज की क्लास में हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। मैक्लेलैंड का जो पूरा उपलब्धि का अभिप्रेरणा का सिद्धांत था उसको मैं क्या है, ए, कुछ बिंदु, बिंदुओं के रूप में मैं उसको जो है सारांशित किया हूँ, जिससे आप लोग को जो है एकदम आसानी से समझने में कोई दिक्कत ना हो, समझने में आसानी हो, आप लोग को समझ में भी अच्छे से आएगा, इसलिए आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इसके पहले हमने जो है मैस्लो का, अ, जो उन्होंने दिया था आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत, उसको पढ़ा था। ठीक उसी प्रकार से हम पढ़ रहे हैं मैक्लेलैंड, मैक्लेलैंड ने भी अपना, अ, अभिप्रेरणा का जो सिद्धांत वो दिया है, तो वो क्या है इसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, जो डेविड मैक्लेलैंड जो है उनका पूरा नाम क्या था, डेविड मैक्लेलैंड। ये कौन थे? अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे, यानी कि अमेरिका के रहने वाले थे और वहाँ मनोवैज्ञानिक थे। ठीक है, और इन्होंने जो अपना आवश्यकता का सिद्धांत प्रस्तुत किया, इन्होंने अपने आवश्यकता के सिद्धांत को 1961 में क्या है प्रस्तुत किया, और इसे हम क्या है त्रि आवश्यकता कारक सिद्धांत के नाम से भी हम इसको जानते हैं। ठीक है, त्रि आवश्यकता सिद्धांत के नाम से इसलिए जानते हैं क्योंकि इसमें इन्होंने तीन जो तरह की आवश्यकताएं हैं उसके बारे में बताया है, इसलिए इसको क्या हम बोलते हैं three Needs theory. ठीक है, या उसको बोलते हैं हम three नीड्स फैक्टर थियरी। तो यही हमने कहा है कि इसको थ्री आवश्यकता कारक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, अब इन्होंने जो अपने सिद्धांत का निर्माण किया तो ये किससे प्रभावित हुए, तो ये हेनरी मोरे एक मनोवैज्ञानिक थे, जिनकी जो इन्होंने एक सिद्धांत दिया था टैक्सोन-, टैक्सोनॉमी ऑफ नीड्स, इससे क्या काफ़ी प्रभावित हुए थे। और जो इनके सिद्धांत का आधार था वो हेनरी मोरे के टैक्सोनॉमी ऑफ नीड्स से ही लिया गया था। ठीक है, इनका कहना था, मैक्लेलैंड साहब का कहना था कि जो अभिप्रेरक होते हैं, मोटिव्स होते हैं, वो अंतर्निहित नहीं होते, यानी कि ये नहीं कि जो जो चीज़ व्यक्ति को मोटिव मोटिवेट करती है, प्रभावित करती है या पुश करती है किसी काम को अच्छे से करने के लिए, वो ऐसा नहीं होता कि व्यक्ति उसको जन्म से ही लेकर आता है, ठीक है, ऐसी बात नहीं होती इनके, बल्कि ये क्या कहते हैं, कहते हैं कि ये क्या है, हमारे संस्कृति, यानी कि व्यक्ति जिस संस्कृति में रहता है और व्यक्ति के जीवन में जो अनुभव उसे मिले रहते हैं उससे क्या है, व्यक्ति सीखता है या विकसित होता है, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहा गया है, सीखा हुआ आवश्यकता सिद्धांत भी कहा जाता है, लर्न्ड Needs theory भी इसको कहा जाता है। क्यों सीखा हुआ आवश्यकता सिद्धांत कहा जाता है? क्योंकि mcclelland साहब कहते हैं कि जो मोटिव्स होते हैं, जो मोटिवेटर्स होते हैं, वो क्या होते हैं, जन्मजात नहीं होते, बल्कि व्यक्ति क्या है, उनको अर्जित करता है, सीखता है। कैसे सीखता है? अपनी संस्कृति से, जहाँ जिस संस्कृति में वो रहता है और उसके जीवन में जो कुछ भी अच्छा या बुरा जो भी कुछ एक्सपीरियंस उसकी लाइफ से उसको प्राप्त हुए हैं, उससे क्या है, वो सीखता है। आगे बढ़ते हैं। mcclelland का मानव अभिप्रेरणा सिद्धांत यह बताता है, इन्होंने जो motivation थ्री दिया वह यह बताता है कि प्रत्येक व्यक्ति के पास तीन मुख्य चालक अभिप्रेरकों में से एक होता है। यानी कि इनके अनुसार क्या है, तीन प्रकार के मोटिवेटर्स बताए हैं या मोटिव्स बताए हैं, अभिप्रेरक बताए हैं, जो किसी भी व्यक्ति को प्रभावित करती है संबंधित क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए या अपना कीर्तिमान हासिल करने के लिए। ये कहते हैं कि तीन होता है, लेकिन तीन में से एक जो होता है, एक ही क्या होता है कि किसी व्यक्ति में पाया जाता है। इनका कहना है यह है कि जो तीन इन्होंने बताया है, मोटिव्स बताया है या नीड्स बताया है, वो तीनों में से हर व्यक्ति में एक कोई एक ना एक ज़रूर मोटिव्स या मोटिवेटर्स पाया जाता है, अभिप्रेरक पाया जाता है। वो तीन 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 कौन कौन से हैं? देखिए, नीड फॉर अचीवमेंट, जिसको उपलब्धि की आवश्यकता कहते हैं, नीड फॉर एफिलिएशन और बिलोंगिंगनेस, जिसको हम कहते हैं संबद्धता या अपनेपन की आवश्यकता। तीसरा Need for power, जिसको शक्ति की आवश्यकता कहते हैं, ठीक है। ये जो आ, आपको motivation का थियरी पढ़ाया जा रहा है, ये जो है और ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर के अंतर्गत भी पढ़ा, जैसे किसी उद्योग धंधे में कर्मचारी कैसे कार्य कर रहा है उसको उसके परिप्रेक्ष्य में भी आपको पढ़ाया जा रहा है, तो उस परिप्रेक्ष्य में भी आप इसको समझिए। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं नीड फॉर अचीवमेंट, उपलब्धि की आवश्यकता। इस प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं जिसके अंदर क्या है उपलब्धि की या नीड फॉर अचीवमेंट वाला गुण पाया जाता है, वो क्या होते हैं, कुछ अनु, अनूठा हासिल करने के लिए तत्पर होते हैं। ठीक है, कैसे हासिल करते हैं कुछ अनूठा? वो सफलता प्राप्त करने के लिए संघर्ष करते हैं। यानी कि जो इस प्रकार के व्यक्ति होते हैं जिनके अंदर ये पहला वाला अभिप्रेरक पाया जाता है, वो क्या होते हैं, कुछ अलग करने के लिए हमेशा तत्पर होते हैं और इसके लिए वो क्या होते हैं, संघर्ष करके, यानी जीरो से तब वो क्या है, वो हीरो बनते हैं। ठीक है, और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो क्या है, रिस्क लेने में भी नहीं हिचकिचाते हैं। वो अपने काम को करने में, अब वो काम उपलब्धि हासिल करने में कोई भी रिस्क लेने में वो नहीं घबराते हैं। जैसे आपने देखा होगा मुकेश अंबानी जब जियो का सिम ये लेकर आए तो पहले क्या है, फ्री में फ्री वाला ऑफर दे दिए कि कितना भी आप फ्री में चलाएं। तो क्या है, उन्होंने रिस्क लिया, ठीक है, रिस्क लिया। बाद में ऐसा हो गया कि सभी जो कंपनियां थी बाकी सिम की कुछ ही जो सरवाइव कर पाई वो रह गई, और जो सरवाइव नहीं कर पाई वो क्या है, बंद हो गई। और आज देखिए आप जियो सिम पूरा जो हर जगह फैला हुआ है। तो यही क्या है, ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, वो रिस्क लेते हैं, रिस्क लेने माहिर होते हैं। और ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं, जब वो काम करते हैं, जो उनका वर्क परफॉर्मेंस होता है उसका क्या है, वो व्यक्ति वो तत्काल फीडबैक भी लेते रहते हैं कि यानी कि ये जो हम काम कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, अगर सही नहीं कर रहे हैं तो कितना कर रहे हैं। जैसे कुछ बच्चे होते हैं परीक्षा देते हैं तो वो आके तुरंत उनको ये होता है कि रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, ये सोचते हैं ना। तो इसलिए क्या है, ये ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो तुरंत क्या है, अपने कार्य को चेक भी करते रहते हैं कि कार्य कैसा हमारा चल रहा है। तीसरा क्या है, पूर्णता का समझ। ऐसे व्यक्ति क्या है, कार्य के कंप्लीटनेस का महत्व समझते हैं, समझते हैं कि हम जो भी कार्य हमने शुरू किया है जब तक वो पूर्ण नहीं हो जाएगा तब तक वो कार्य का जो सही हमको परफॉर्मेंस या सही जो प्रोडक्शन हमको मिल मिल रहा है वो हमको नहीं मिल पाएगा। और ये ऐसे व्यक्ति होते हैं जब तक वे सफलतापूर्वक कार्य नहीं कर हो जाते हैं तब तक कार्य के लिए साथ देते हैं। और ये जो व्यक्ति व्यक्ति होते हैं जिनमें ये नीड फॉर अचीवमेंट वाला मोटिव पाया जाता है, वो किसी कार्य को अगर हाथ में लेते हैं तो वो कार्य को तब तक उस कार्य में लगे रहते हैं जब तक वो कार्य क्या है न हो जाए। ठीक है, इसलिए mcclelland ने जो कहा कि उपलब्धि उन्मुख लोग अपने तीव्र विकास के लिए अधिकांश संगठनों की रीढ़ होते हैं। इसलिए mcclelland ने कहा कि जो ऐसे व्यक्ति जिनमें नीड फॉर अचीवमेंट का गुण पाया जाता है या मोटिव्स पाया जाता है, वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक जो है बैकबोन का काम करते हैं, रीढ़ का काम करते हैं। उसको उसके जल्दी यानी कि तीव्र विकास में ऐसे व्यक्ति क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर हैं या जो भी उसकी सब बॉडी है, यानी जो भी उसके मैनेजर है, उनको ऐसे लोगों को अलग करके इस प्रकार के क्या है उनको काम देना चाहिए जिससे उनका कंपनी और भी ज़्यादा ग्रोथ कर सके। अगला है नीड फॉर एप्लीकेशन, जिसे हम कहते हैं संबद्धता की आवश्यकता, यानी कि संबंध जोड़ने की आवश्यकता। ठीक है, अब ऐसे व्यक्ति जिसमें ये वाला नीड फॉर एफिलिएशन वाला मोटिव पाया जाता है वो क्या होता है, बिलोंगिंगनेस। देखिए यहाँ लिखा है हमने, इनमें अपनेपन की भावना पाई जाती है, मतलब सबको साथ लेकर ये काम करने की भावना इनके अंदर पाई जाती है। और क्या पाई जाती है, यह सहयोग और आपसी समझ पर आधारित संबंधों की इच्छा है। ये समझते हैं कि कोई काम जो है सहयोग और आपस में जो संबंध है उसको बनाकर किया जा सकता है तो वो कार्य और भी ज़्यादा बेहतर हो सकता है। यानी कि इस प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं वो टीम वर्किंग पर ज़्यादा फोकस अपने आप को करते हैं। एक व्यक्ति संतुष्ट है यदि वह सुखद सामाजिक संबंध बनाए रखने में सक्षम है। यानी कहने के तात्पर्य है कि संबंधन की आवश्यकता भी व्यक्ति के जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। क्यों? आपके पास सब कुछ है लेकिन आपके साथ बात करने के लिए कोई नहीं है, कोई न रिश्तेदार है, न कोई दोस्त है, न कोई है, तो क्या सब कुछ बेकार है। तो ऐसे व्यक्ति जो है अपने आप को बेहद जो है संतुष्ट और मानते हैं क्योंकि वो संबंधों से वो घिरे होते हैं। उच्च संबद्धता की आवश्यकता वाले व्यक्ति एक ऐसे वातावरण में काम करना पसंद करते हैं जो अधिक व्यक्तिगत संपर्क प्रदान करता है। ठीक है, ऐसे व्यक्ति जिनके अंदर ज़्यादा नीड फॉर एफिलिएशन का गुण पाया जाता है, मोटिव्स पाया जाता है, वो क्या है, हमेशा टीम वर्क में काम करना पसंद करते हैं। अकेले वो काम उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाते जितना कि वो क्या है सबको लोगों को साथ लेकर जोड़ के वो परफॉर्मेंस दे पाते हैं। अगला है, ऐसे व्यक्ति एक टीम में प्रभावी निष्पादन करता होते हैं। ठीक है, ये जो व्यक्ति होता है जिसके अंदर नीड फॉर एफिलिएशन का गुण ज़्यादा पाया जाता है, वो क्या होते हैं, ये, ये अपने जो टीम में होते हैं वो टीम में क्या होते हैं, एक कुशल जो है परफॉर्मर होते हैं, मतलब अच्छा कार्य करने वाला व्यक्ति होता है। ठीक, तो ये नीड फॉर एप्रिसिएशन भी व्यक्ति के अंदर होना बहुत ही आवश्यक है और जिसके अंदर है उसको उस हिसाब से क्या है कार्य अगर दिया जाए तो वो क्या है निश्चित ही सफल होगा। तीसरा Need for power. अब कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनको पावर का बहुत भूख होता है, पावर का बहुत शौक होता है, पावर का बहुत रुतबा होता है। ठीक है, तो ऐसे व्यक्ति क्या क्या होते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार अन्य व्यक्तियों के व्यवहार को प्रभावित करने की इच्छा। ऐसे व्यक्ति जो पावर पावर अपने पास रखने की इच्छा रखते हैं वो क्या करते हैं, अपने पावर के बदौलत दूसरे व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करते हैं। और क्या करते हैं, या दूसरों पर नियंत्रण रखते हैं और प्रभावशाली होने की इच्छा भी रखते हैं। या क्या, ये क्या करते हैं, पावर उनको क्यों चाहिए, क्योंकि वो अपने आप को समाज में प्रभावशाली दिखाना चाहते हैं और प्रभावशाली दिखाने के साथ साथ वो क्या है, नियंत्रण भी दूसरों पर स्थापित कर पाएंगे। ठीक है, और ये व्यक्ति क्या होते हैं, ये व्यक्ति उच्च पद पर आसीन होने से ये इनका जो है ये जो कार्यशैली है वो संतुष्ट होता है। ऐसे व्यक्ति जिनको पावर की भूख है, अगर उनको आप अच्छे उनका प्रमोशन करके अच्छे पद पर उनको आप बिठा देंगे तो क्या है वो, वो सभी चीज़ को अच्छे से हैंडल करके वो क्या है कंपनी में के लिए बहुत ही मददगार साबित होंगे। ठीक है, तो ये तीन तरह की जो है जो आवश्यकता होती है mcclelland साहब ने बताया है, जिसके बारे में हमने चर्चा किया। ठीक है, जो पहला था नीड फॉर अचीवमेंट, दूसरा था नीड फॉर एफिलिएशन, तीसरा था Need for power. ठीक है, इन तीनों में से कोई एक जो है हर व्यक्ति में अलग अलग पाया जाता है। मतलब ये होता है कि हर व्यक्ति में इन तीनों में से को, कोई ना कोई मोटिव से क्या है ज़रूर पाया जाता है। जो मोटिव जिस व्यक्ति में पाया जाता है उसको अगर इस उस हिसाब से उसको वर्क दिया जाए तो उसका वर्क परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।